So hey learners, welcome back to Stock Dictionary. Last video में हमने कुछ कैंडलस्टिक पैटर्न्स के बारे में सीखा था, जिसमें एक पैटर्न था inside bar. But last video में हमने inside bar का सिर्फ एक स्ट्रैटेजी देखा, बट inside bar को हम डिफरेंट वेज में ट्रेड कर सकते हैं। आज की वीडियो बनाने का यही मोटिव था कि आप कोई अच्छी चीज़ें मिस ना कर दो, तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें। और आप लोगों के लिए एक अलर्ट है, अगर आपको कोई भी मेरा फेक अकाउंट बनाकर पैसा या व्हाट्सएप पर चैट का डिमांड करता है तो आप समझ लेना वो फेक यूज़र है, आप उसे ब्लॉक करें और रिपोर्ट करें। Now continue with the topic. First of all, what is inside bar? जैसा कि हमने पिछले वीडियो में देखा था, एक inside bar कुछ इस प्रकार से दिखता है। अगर नेक्स्ट कैंडल प्रीवियस कैंडल के हाई और लो के रेंज के अंदर है तो हम इसे inside bar बोलते हैं। मतलब इस एग्जाम्पल में ये रेड कैंडल एक inside bar कैंडल है, क्योंकि इसका हाई और लो प्रीवियस कैंडल के हाई और लो के रेंज के अंदर है। आइए चार्ट पर एक एग्जाम्पल देखते हैं inside bar का। यहाँ आप देख सकते हो ये एक inside bar कैंडल है, क्योंकि ये कैंडल अपने प्रीवियस कैंडल के हाई और लो के रेंज के अंदर है। यहाँ भी एक inside bar है, क्योंकि ये भी अपने प्रीवियस कैंडल के रेंज के अंदर है। ना अब आपको एक जनरल आइडिया हो चुका है inside bar दिखता कैसा है। अब समझिए हमें एंट्री कैसे लेना है। तो जनरल कॉन्सेप्ट ये है, जब मदर कैंडल का हाई ब्रेक होता है, मदर कैंडल मतलब inside bar का प्रीवियस बिग कैंडल जिसके रेंज के अंदर inside bar होता है, तो जब इसका हाई ब्रेक होता है तो हम यहाँ बाइंग की पोजीशन बनाते हैं और यहाँ हमारा स्टॉप लॉस inside bar के लो के नीचे होता है। और जब मदर कैंडल का लो ब्रेक होता है तो हम यहाँ शॉर्ट की पोजीशन बनाते हैं और यहाँ हमारा स्टॉप लॉस inside bar के हाई के ऊपर होता है। देखिए, अगर हम कोई बुलिश ट्रेड लेते हैं तो उसके लिए मदर कैंडल ग्रीन होना चाहिए, और अगर हम कोई बेरिश ट्रेड लेते हैं तो उसके लिए मदर कैंडल रेड होनी चाहिए, जिससे हमें एक अच्छी एक्यूरेसी मिलती है। स्ट्रैटेजी को समझने के पहले आप समझिए हमें इसे कब अवॉइड करना है। अगर मार्केट रेंज बाउंड है या साइडवेज है तो हमें inside bar पर ट्रेड नहीं लेना है, उस समय हमें इसे अवॉइड करना है, क्योंकि inside bar हमें इनडिसीजन रिप्रेजेंट करता है। मतलब मार्केट यहाँ अनडिसाइडेड है, यहाँ ना बायर्स प्राइस को ऊपर ले जा पाए और ना सेलर्स प्राइस को नीचे ले जा पाए और प्रीवियस कैंडल के रेंज में फंसे रहें। और वहीं रेंज मार्केट भी अनडिसाइडेड होता है, जहाँ बायर्स प्राइस को रेसिस्टेंस तक लेकर जाते हैं और सेलर्स प्राइस को सपोर्ट तक लेकर जाते हैं, और ये कुछ दिनों तक चलता रहता है और प्राइस एक रेंज में फंसा रहता है। अब आप ही सोचिए, अगर हम दो अनडिसाइडेड चीज़ों को मिलाकर ट्रेड करें तो हमें क्या मिलेगा। अब समझते हैं हम इसे ट्रेड कैसे करना है। पहला तरीका है, जब मार्केट कंसोलिडेशन पीरियड के बाद एक ब्रेकआउट देता है तो हम इसे ट्रेड कर सकते हैं। दूसरा तरीका, जब price 10 period moving average के साथ रिएक्ट कर रहा होता है तब हम inside bar को ट्रेड कर सकते हैं।
और तीसरा तरीका है सपोर्ट और रेसिस्टेंस। आइए एक एक करके एग्जाम्पल की हेल्प से स्ट्रैटेजी को समझते हैं। पहले हम ब्रेकआउट ऑफ कंसोलिडेशन पर ट्रेड कैसे लेना है वो समझेंगे। देखिए, जब मार्केट कंसोलिडेट करता है मतलब यहाँ एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और रेसिस्टेंस है, और जब प्राइस यहाँ किसी भी डायरेक्शन में ब्रेकआउट देता है मतलब यहाँ एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम क्रिएट होता है जो सपोर्ट या रेसिस्टेंस को ब्रेक करता है। और इस सिचुएशन में जब एक inside bar फॉर्म होता है तो ये हमें एक बेटर रिजल्ट प्रोवाइड करता है। आइए एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ आप देख सकते हो मार्केट क्लियरली एक रेंज में मूव कर रहा है। नेक्स्ट, प्राइस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करता है, मतलब यहाँ डाउनवर्ड मोमेंटम हाई है और यहाँ हमारे पास एक inside bar कैंडल है। अब हमें इसके लो के ब्रेक होने का वेट करना है। नेक्स्ट, यहाँ एक रेड कैंडल इसके लो को ब्रेक कर देता है। अब मैं यहाँ शॉर्ट कर सकता हूँ और मेरा स्टॉप लॉस inside bar के हाई के ऊपर होगा। एक और एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ भी मार्केट क्लियरली एक रेंज में है। नेक्स्ट, प्राइस इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करता है और फिर यहाँ हमें एक inside bar कैंडल मिलता है। अब हमें मदर कैंडल के हाई के ब्रेक होने का वेट करना है। तो यहाँ एक ग्रीन कैंडल मदर कैंडल के हाई को ब्रेक कर देता है। अब मैं यहाँ बाई कर सकता हूँ और यहाँ मेरा स्टॉप लॉस इस जगह पे कहीं होगा। आप सिचुएशन के अकॉर्डिंग स्टॉप लॉस को थोड़ा बहुत एडजस्ट कर सकते हो। अब moving average का कॉन्सेप्ट समझिए। सपोज ये प्राइस है और ये हमारा टेन पीरियड moving average है और यहाँ प्राइस moving average के साथ परफेक्टली रिएक्ट कर रहा है। इसका मतलब मार्केट अभी स्ट्रॉन्ग ट्रेंड में है और जब हमें इस सिचुएशन में inside bar मिलता है तब हम ट्रेंड के अकॉर्डिंग ट्रेड ले सकते हैं। आइए एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। यहाँ चार्ट पर ten period moving average applied है और आप देख सकते हो प्राइस moving average के साथ परफेक्टली रिएक्ट कर रहा है, मतलब ये हमें इंडिकेट कर रहा है अभी मार्केट में मोमेंटम है। नेक्स्ट, यहाँ moving average के पास एक inside bar कैंडल है। नाउ अब हमें मदर कैंडल के नीचे शॉर्ट करना है और inside bar के ऊपर का स्टॉप लॉस लगाना है। अगेन एक inside bar कैंडल, हमने मदर कैंडल के लो के नीचे शॉर्ट किया और inside bar के हाई के ऊपर स्टॉप लॉस लगाया। तो अब तक हमने दो कॉन्सेप्ट को समझ लिया। अब हम समझेंगे हम इसे कैसे सपोर्ट और रेसिस्टेंस के साथ कंबाइन करके ट्रेड कर सकते हैं। इसके लिए हम पिछले वीडियो के एग्जाम्पल को यूज़ करने वाले हैं। अगर आप लोगों ने पिछला वीडियो देखा है तो आप इसे स्किप कर सकते हो या एक बार और देख सकते हो ताकि आपको रिकॉल हो जाए। आइए एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ आप देख सकते हो हमारे पास एक रेसिस्टेंस लेवल है। चूंकि प्राइस इस लेवल पर मल्टीपल टाइम रिजेक्ट होकर नीचे चला जाता है, जो इसे एक पोटेंशियल रेसिस्टेंस लेवल बनाता है। नेक्स्ट, प्राइस वापस इस लेवल को अप्रोच करता है और यहाँ हमारे पास एक inside bar candlestick है। ये inside bar क्यों है? क्योंकि इस कैंडल का हाई और लो प्रीवियस कैंडल के हाई और लो के रेंज के अंदर है। inside bar मार्केट में इनडिसीजन रिप्रेजेंट करता है, मतलब मार्केट यहाँ अनडिसाइडेड है। यहाँ ना बायर्स प्राइस को ऊपर ले जा पाए ना सेलर्स प्राइस को नीचे ले जा पाए। नेक्स्ट, यहाँ एक रेड कैंडल इस मदर कैंडल के लो को ब्रेक कर देता है।
मार्केट यहाँ अनडिसाइडेड था, पर जब ये रेड कैंडल इस कैंडल के लो को ब्रेक कर देता है तो यहाँ क्लियरली इस रेसिस्टेंस लेवल पर सेलर्स का इंटरेस्ट देखने को मिलता है। एज ए रिजल्ट प्राइस यहाँ से नीचे चला जाता है। आइए एक थोड़ा एडवांस ट्रेड सेटअप देखते हैं। यहाँ आप देख सकते हो प्राइस इस लेवल तक ऊपर जाता है, फिर यहाँ से रिवर्स हो जाता है, जो इसे एक रेसिस्टेंस लेवल बनाता है। नेक्स्ट प्राइस वापस इस लेवल को अप्रोच करता है। अब नोटिस कीजिए जब प्राइस इस लेवल को अप्रोच करता है कैसे कैंडल्स का साइज छोटा होते जाता है। यहाँ हमारे पास एक बिग कैंडल है, नेक्स्ट एक स्मॉल कैंडल है, फिर एक उससे भी स्मॉल कैंडल और फाइनली एक inside bar. जब प्राइस अपने की लेवल को अप्रोच करता है और उस समय अगर कैंडल्स का साइज छोटा होते जाता है तो ये एक मोमेंटम लॉस का साइन है। और हम ये भी देख सकते हैं मल्टीपल कैंडल्स इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करने में फेल हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ एक big red candle inside bar के मदर कैंडल का लो ब्रेक कर देता है। नाउ अब यहाँ हमारे पास मल्टीपल फैक्टर्स है जो हमें यहाँ एक high quality short opportunity provide करते हैं। फर्स्ट, श्रिंकिंग कैंडल जो हमें मोमेंटम लॉस इंडिकेट करता है। Second, multiple rejections at this resistance level. Third, inside bar candlestick और फाइनली एक रेड कैंडल जो मदर कैंडल के लो को ब्रेक कर देता है। अब मैं यहाँ शॉर्ट कर सकता हूँ। सो होपफुली गाइस आपको इस वीडियो से थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए best of luck for your stock journey.